Validation of if then statements पर बेस्ड एक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमें डायरेक्ट मेथड का यूज करके यह प्रूफ करना है कि for any integer n, n cube minus n is always even. तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ दिया हुआ है एनी इंटीजर n, मतलब n कोई इंटीजर है। तो इंटीजर्स दो टाइप्स के होते हैं, या तो वह इवन होगा या फिर ऑड होगा। हमें पता है कि इवन इंटीजर्स दो से डिविजिबल होते हैं, यानी उनका फॉर्मेट 2m के टाइप का होगा, जहां m कोई इंटीजर है। अब हम n is even को स्टेटमेंट p मान लेते हैं तथा n cube minus n is always even को स्टेटमेंट q मान लेते हैं। हम यहाँ देख सकते हैं कि स्टेटमेंट p ट्रू है, तो अब हमें यह प्रूफ करना होगा कि स्टेटमेंट q भी ट्रू होगा। N is equal to two m की वैल्यू n cube minus n में पुट करने पर हमें यह मिलता है, जिसे आगे सॉल्व करने पर eight m cube minus two m मिल जाता है। हम यहाँ इन दोनों नंबर्स में से 2 कॉमन ले लेते हैं, जिससे हमें मिलता है two into two m cube minus m. यहाँ two m cube minus m की वैल्यू एक इंटीजर के बराबर ही होगी, जिसे हमने k मान लिया, अर्थात इसकी वैल्यू हो जाएगी टू के, जहाँ k कोई इंटीजर है। इस प्रकार n cube minus n की वैल्यू टू के के इक्वल आ जाती है, जिससे हम कह सकते हैं कि स्टेटमेंट q भी इवन होगा, अर्थात यह भी ट्रू होगा। हमें ऑड नंबर का फॉर्मेट पता है, वह होता है टू एम प्लस वन, जहां m कोई इंटीजर है। इस केस में स्टेटमेंट p हो जाएगा n is odd and statement q होगा n cube minus n is even. हम स्टेटमेंट p को ट्रू एज्यूम करते हैं। अब हमें ये प्रूफ करना है कि स्टेटमेंट q भी ट्रू होगा। अब हम n की वैल्यू n cube minus n में पुट करते हैं, जिससे हमें यह एक्सप्रेशन मिलता है। आगे सॉल्व करने पर यह प्राप्त होता है। फर्दर सिंप्लीफाई करके हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं। यहाँ सारे टर्म्स में से 2 कॉमन लेने पर यह प्राप्त होता है। यहाँ हम four m cube plus six m square plus two m को एक इंटीजर के इक्वल मान सकते हैं, जिसे t के इक्वल लिया गया है, अर्थात इसकी वैल्यू हो जाएगी टू टी, जहां t एक इंटीजर है। तो इस प्रकार यहाँ भी n cube minus n का फॉर्मेट टू टी प्राप्त होता है, जो कि इवन टाइप का है, अर्थात स्टेटमेंट q ट्रू हो जाता है। इस प्रकार हमने देखा कि n के इवन होने पर या ऑड होने पर दोनों ही कंडीशंस में दिया हुआ स्टेटमेंट ट्रू होगा। आई होप कि आपको यह क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।